हेलो एवरीवन, आज है फिफ्थ दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Tata Motors के बारे में। चार सौ अस्सी रुपये का ये शेयर है और एक बहुत बड़ी गिरावट हमें यहाँ पर ज़रूर देखने को मिली थी, लेकिन धीरे धीरे अब ये शेयर रिकवरी की तरफ आगे बढ़ रहा है और अच्छी खासी रिकवरी दिखा भी सकता है। रीज़न ये है कि बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी Tata Motors में हो रही है, जिसके बारे में जानना और समझना ज़रूरी है। वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि मैं यहाँ पर डिस्कस करूँगा कि कौन सा प्राइस रेंज मुझे खरीदारी के लिए पसंद आता है यहाँ पर और कितना टारगेट आप लॉन्ग टर्म में अज्यूम करके चल सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Tata Motors का जो शेयर है चार सौ अस्सी रुपये का है और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Tata Motors में तकरीबन तकरीबन एक प्रतिशत की गिरावट है। इस बीच पाँच सौ तीस रुपये का शेयर काफ़ी अच्छा हाई बनाया था इसने, लेकिन टूट कर चार सौ साठ रुपये से भी नीचे ये चला गया। लेकिन अब रिकवरी लौटी है, पिछले तीन दिनों से लगातार शेयर अपर सर्किट लगा रहा है, जो कि अगेन एक अच्छी बात है। लेकिन एक साल का अगर हम ग्राफ देखें तो बहुत ही शानदार है, एक सौ साठ प्रतिशत का ग्रोथ यहाँ पर नजर आता है। एक सौ पैंसठ का शेयर था। देखिए एक चीज समझिए आप, एक सौ पैंसठ से जब इसने लंबी छलांग लगाई थी और तीन सौ के करीब पहुंचा था, तब लंबा वक्त इसने बिताया था तकरीबन दो सौ नब्बे और साढ़े तीन सौ के बीच में। इस बार भी इसने एक लंबी छलांग लगाई ज़रूर, पाँच सौ के करीब पहुंचा, पाँच सौ तीस तक गया, लेकिन अब ये लंबा वक्त पहले की तरह कंसोलिडेट वाला ज़रूर रह सकता है। आप देखिए इससे पहले भी जब तेज़ी बनी थी फिर यहाँ पर पहुंचा था, फिर ये टूटा था, ठीक है, फिर थोड़ा सा वक्त इसने कंसोलिडेट किया था यहाँ पर। अब वही मौका हो रहा है यहाँ पर, अब वहीं पे ये कंसोलिडेशन वाला फेज है। चार सौ पचास से पाँच सौ रुपये का जोन का कंसोलिडेशन आपको देखने को मिलेगा। कुछ वक्त ये शेयर इस रेंज में बिताएगा, लेकिन उसके बाद पहले की तरह ही हमें दोबारा एक ब्रेकआउट भी देखने को मिलेगा। लेकिन ये ब्रेकआउट के लिए अब थोड़ा सा इंतज़ार और करना पड़ेगा और थोड़ा सा लंबा इंतज़ार है ये अभी, लेकिन हाँ ब्रेकआउट ज़रूर आएगा। लार्ज कैप शेयर है, एक लाख साठ हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देखें तो दो करोड़ से भी ज़्यादा के हैं, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहा है और जो शेयर पाँच सौ के करीब ट्रेड हो रहा हो और दो करोड़ का वॉल्यूम्स हो, वो वाकई में अच्छी बात होती है। यहाँ पर देखें तो प्रमोटर के पास forty six point forty one percent की होल्डिंग है और एफ आई एल्स के पास thirteen point thirty five percent, six point fifty percent mutual fund और five point ninety one percent insurance company है। एफ आई एल्स ने जितनी बिकवाली नहीं की उससे कई ज़्यादा बड़ी खरीदारी म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा हुई है। मतलब भैया अच्छी खासी क्वांटिटी में बड़े फंड हाउसेज भी यहाँ पर माल उठा रहे हैं। दूसरी और एक बड़ी खबर निकल कर आई है, वो ये है कि Tata Motors ने साठ इलेक्ट्रिक बस को Ahmedabad B R C T corridor, B R T C S corridor को भैया दिया है। और अगेन ये इनको ऑर्डर्स इससे पहले भी कई मिल चुके हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो Tata Motors has delivered 60 electric buses to Ahmedabad Janmarg Limited on Friday. The electric buses were flagged off by Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel during a ceremony held yesterday Sabarmati river front. देखो भैया, सेरेमनी भी पूरी की गई अच्छे से भैया, प्रचार भी किया गया है। और जैसे कि मैं आपको काफ़ी लंबे वक्त से बता रहा हूँ कि आने वाला जो फ्यूचर होगा वो इलेक्ट्रिक होने वाला है और शुरुआत भैया सरकार ही करेगी इसकी। सबसे पहले जो गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट है वो आपको इलेक्ट्रिक होते हुए नजर आएंगे। कुछ स्टेट्स ऑर्डर करेंगे, उस स्टेट्स को देखते हुए बाकी के स्टेट्स भी ऑर्डर करेंगे। तो भैया मेरे हिसाब से थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन आने वाले दौर में सबसे पहले आपको जो ये जो गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट है, खास करके जो जो सिटी बस है, वो आपको ट्रांसफॉर्म होती हुई नज़र आ सकती है। और नितिन गडकरी का इससे पहले भी एक स्टेटमेंट था कि भैया हाईवेज पे हर 25 किलोमीटर में एक चार्जिंग स्टेशन लगाने का प्लान है, और ये भी अगर सक्सेसफुल होता है तो भैया आपको जो स्टेट ट्रांसपोर्ट भी है वो भी भैया डेफिनेटली आपको अच्छे खासे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ट्रांसफॉर्म होते हुए नजर आएंगे। इतना ही नहीं, आप अगर यहाँ पर देखें तो Tata Motors has backed off offer delivering thirty तीन सौ इलेक्ट्रिक बसेस पिछले दो सालों में। तो भैया बहुत सारी डील्स हुई है, बहुत सारे प्रोजेक्ट इनको मिले हैं। हर स्टेट भैया लाइन लगा के खड़ा है कि भैया हमको इलेक्ट्रिक बस दे दो, हमको इलेक्ट्रिक बस दे दो। और Tata Motors की इसमें महारत है, इसमें Tata Motors लीड कर रहा है। इतना ही नहीं, सेलिंग्स भी जो हुई है फाइनेंशियल ईयर 2022 में वो रिकॉर्ड हाई सेलिंग हुई है इनकी। यहाँ पर अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा सेलिंग्स हुई है। इवन सिर्फ दस हज़ार व्हीकल्स, मतलब दस हज़ार यूनिट से कम है पिछले साल के मुकाबले, लेकिन अभी भी भैया आधा क्वार्टर्स बाकी, अभी भी बहुत सारे क्वार्टर्स बाकी है इनके, ठीक है। तो यहाँ पर जो पिछले साल दो लाख बारह हज़ार यूनिट्स इन्होंने बेचे थे, इस बार ये तीन लाख तीस हज़ार यूनिट्स बेच सकते हैं मार्च एंड तक। और अगर ये होता है, और उसमें भी सात हज़ार सात सौ पचपन से भी ज़्यादा यूनिट्स इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बेचे हैं इन्होंने, और ये धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे। यहाँ पर देखिए Tata is just just around, मतलब अच्छी खासी बिक्री हुई है इनकी, अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है, हर कोई टाटा की गाड़ियों को खरीद रहा है। और ये वाकई में बहुत बड़ी बात है इस कंपनी के लिए भी कि कंपनी के यूनिट्स, मतलब कंपनी की गाड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा खरीदी जा रही है। इतना ही नहीं, इनके जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है, चाहे वो छोटे हो या बड़े हो, हर कोई इनको पसंद कर रहा है और हर स्टेट गवर्नमेंट टाटा के व्हीकल्स की डिमांड कर रही है। इलेक्ट्रिक की अगर मैं बात करूं तो Tata Motors अगर हम देखने की कोशिश करें तो 29% लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना 71% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं। इतना ही नहीं, जो बड़े बड़े फंड हाउसेस है, ब्रोकरेज फर्म है, उनकी खरीदारी की रिकमेंडेशन है। मोतीलाल ओसवाल खरीदारी की रिकमेंडेशन है, पाँच सौ पैंसठ का टारगेट है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट खरीदारी के रिकमेंडेशन है, छह सौ रुपये का टारगेट है। शेर खान की भी खरीदारी की रिकमेंडेशन है और छह सौ दस रुपये का टारगेट है। तो बड़े बड़े टारगेट्स देखने को मिल रहे हैं बड़े बड़े फंड हाउसेस की तरफ से, और प्रमोटर भी लगातार खरीदारी ही कर रहे हैं। हर साल आते हैं, बड़ी क्वांटिटी खरीदते हैं, निकल जाते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो इनके रेवेन्यू हालांकि कम हो रहा है, लेकिन अब 2022 में जिस तरीके की सेलिंग हुई है, रेवेन्यू बहुत ऊपर आपको नज़र आ सकते हैं। और profit भी अगर हम देखें तो अब तक कंपनी profit में नहीं है, लेकिन जिस तरीके का परफॉर्मेंस कंपनी दिखा रही है, मुझे लगता है कि बहुत जल्दी कंपनी profit में आ सकती है। और जिस दिन profit में आ गई, शेयर फट जाएगा इसका। इतनी बड़ी तेज़ी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है। Tata Motors खरीदारी का सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। 77% एनालिस्ट खरीदारी करने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं यहाँ पर। लेकिन एक चीज़ ये भी है कि डिविडेंड पे नहीं कर रहा है, लॉन्ग टर्म में पैसा नहीं बना है, क्योंकि अगर आपको पता हो तो टाटा इससे पहले छः सौ रुपये का शेयर हुआ करता था। उसके बाद जेएलआर में जो जिस तरीके की भैया ख़राब हालत हुई, शेयर इतना बिखर गया था कि आपको सस्ता मिल रहा था। इवन कोरोना काल में ये पैंसठ रुपये का था, और तब से मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन है, तब से मैं कह रहा हूँ कि भैया खरीदो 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 खरीदो, मत बेचो इसको। यहाँ पर ट्रेडिंग नहीं, इन्वेस्टमेंट करो। तब से मैं कह रहा हूँ, जब से ये 65 का था, 85 का था, 100 का था, तब से मैं कह रहा हूँ कि ये मत सोचो कि 100 का खरीदा है, 200 का हो गया, मैं बेच दूँ। रखे रहो यार, लॉन्ग टर्म का शेयर है ये, लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा पैसा बनने ही वाला है यहाँ पर। अभी भी मैं कहूँगा Tata Motors में खरीदारी करी है तो बने रह सकते हो, और यहाँ से जितनी भी करेक्शन आए नीचे की तरफ, जितना भी शेयर टूटता है, खरीदारी के मौके होंगे यहाँ पर। तो धीरे धीरे भैया लॉन्ग टर्म के लिए चाहो तो ऐड करके रख सकते हो। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Tata Motors के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.